सो हेलो बच्चों welcome to again our channel Learn It Together. तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे पॉलिनॉमियल्स के बारे में। हम अपना नाइन्थ क्लास का चैप्टर टू जो मैथ्स का चैप्टर टू है पॉलिनॉमियल्स वो स्टार्ट कर रहे हैं। आज उसकी सिर्फ इंट्रोडक्शन होगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए एक्सरसाइज उसकी है वो फर्स्ट एक्सरसाइज करवाऊंगा। तो आज की वीडियो में बस आपने इंट्रोडक्शन समझनी है। तो let's get start the video. ठीक है, देखिए सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन उसकी समझ लेनी है। एक सेकंड, ठीक है, तो इंट्रोडक्शन समझते हैं हम कि पॉलिनॉमियल्स क्या होते हैं, तभी जाके आप इसकी एक्सरसाइज कर पाओगे। ठीक है, देखिए पॉलिनॉमियल्स, ठीक है, देखिए आपने अलजेब्रिक एक्सप्रेशन के बारे में पढ़ा होगा। ठीक है, अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस जो होती हैं वो आपने पिछली क्लासेस में पढ़ी थी, उनकी एडिशन कैसे होती है, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन कैसे होती है। ठीक है, तो इस चैप्टर में भी हम एक पर्टिकुलर अलजेब्रिक एक्सप्रेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं और उस पर्टिकुलर अलजेब्रिक एक्सप्रेशन का को हम बोलते हैं पॉलिनॉमियल। बेसिकली पॉलिनॉमियल्स जो होते हैं वो भी एक किस्म से अलजेब्रिक एक्सप्रेशन ही होती है। ठीक है, तो पॉलिनॉमियल्स इन वन वेरिएबल, ठीक है, उसको देखो हम अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को कैसे लिख सकते हैं। हम ऐसे लिख सकते हैं three x square plus two x plus five, इस तरीके से करके। ठीक है, तो बेसिकली ये एक पॉलिनॉमियल ही है। ठीक है, अभी हम पढ़ेंगे कि किसकी इसकी डिग्री के बारे में क्या होती है। जैसे यहाँ पे इसकी डिग्री टू है, ये सब मैं आपको बताऊंगा डिग्री क्या होती है। ये जो होता है वेरिएबल होता है, इसमें कांस्टेंट होता है, कोफिशिएंट होता है, ये सब हम अभी पढ़ेंगे। ठीक है, तो बेसिकली जो पॉलिनॉमियल होता है वो भी एक टाइप होती है अलजेब्रिक एक्सप्रेशन की। ठीक है, <clears throat> मैं शुरुआत करूंगा बेसिक से। देखिए पॉलिनॉमियल जो है <clears throat> वेरिएबल, सबसे पहले हमने देखना कि ये जो हमने नंबर लिखा, हमने ये टर्म्स लिखी, ठीक है, इसको हम बोलते हैं, देखिए यहाँ पे एक आपको थ्री टर्म्स मिल रही है ना, ये फर्स्ट टर्म, ये सेकेंड टर्म और ये थ्री टर्म्स, तो इसको बोलते हैं टर्म्स। अब एक टर्म में क्या होता है, एक टर्म में क्या होता है, एक वेरिएबल होता है, एक वेरिएबल होता है, उसके साथ एक कांस्टेंट होता है। वेरिएबल और कांस्टेंट आपस में क्या होते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं। देखिए आप यहाँ पे, यहाँ पे फर्स्ट टर्म की अगर मैं बात करूं तो क्या लिखा है, three x square, three x थ्री एक्स स्क्वायर। तो देखिए ये क्या है, थ्री, ये जो थ्री है, थ्री को क्या बोलते हैं, कांस्टेंट। थ्री को क्या बोलते हैं, कांस्टेंट। कांस्टेंट मतलब इसकी वैल्यू चेंज नहीं हो सकती। थ्री को भाई हम थ्री ही बोलेंगे ना, थ्री को हम फोर फाइव सिक्स कुछ और तो नहीं लिख सकते थ्री की जगह। थ्री जो है वो थ्री ही रहेगा। लेकिन ये जो एक्स लगा है, ये वेरिएबल जो है, इसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है। हम, हमें नहीं पता इसकी वैल्यू क्या होगी। इसकी वैल्यू वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, ठीक है। हमें नहीं पता इस थ्री की वैल्यू क्या होगी। तो इसको, इसलिए इसकी वैल्यू वेरी करती है, वेरी मीन्स चेंज करती है, तो इसीलिए हमने इसको नाम दिया वेरिएबल, ठीक है। इसलिए हमने इसको क्या नाम दिया, वेरिएबल। तो एक टर्म में क्या होता है, एक वेरिएबल होता है, कांस्टेंट होता है। देखिए यहाँ पे सेकंड टर्म है, टू एक्स लिखा हुआ है, टू एक्स, तो देखिए यहाँ पे भी क्या है, टू क्या है, कांस्टेंट है और एक्स क्या है, वेरिएबल है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एक्स के ऊपर यहाँ पे टू लगा है, इस टू को क्या बोलते हैं, डिग्री। याद रखना, वेरिएबल, वेरिएबल के ऊपर जो पावर होती है उसको बोला जाता है degree, degree of the polynomial, ठीक है, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे x के ऊपर कुछ नहीं है तो वन तो होता ही है, x की पावर वन, तो इसकी डिग्री क्या हो गई। अगर मैं इधर बात करूँ तो इसकी डिग्री क्या हो गई, इसकी डिग्री हो गई टू। अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसकी डिग्री क्या हो गई, डिग्री हो गई वन, ठीक है। यहाँ पे देखिए लास्ट में फाइव है। अब मैं आपसे पूछता हूँ क्या फाइव भी एक पॉलिनोमियल है? आप बोलोगे सर नहीं है पॉलिनोमियल, क्योंकि अभी आपने बोला कि पॉलिनोमियल के साथ क्या होता है, एक वेरिएबल होता है, कांस्टेंट होता है। बट बच्चों अगर आप देखो ना तो ये जो वेरिएबल है यहाँ पे, इसने मिस्टर इंडिया वाली घड़ी पहनी है और ये गायब हो गया है, है ना। कैसे गायब हो गया, देखिए इसके साथ अगर मैं बोलूँ एक पॉलिनोमियल लगा हुआ, बोलोगे सर नहीं लगा, कहाँ है? देखिए अगर मैं इसको ऐसे लिखता हूँ एक्स की पावर जीरो, तो कुछ इसमें फर्क नजर आएगा? तब भी तो ये फाइव ही रहेगा, तब भी तो ये फाइव ही रहेगा, क्योंकि anything raise to power zero किसके बराबर होता है, वन के, तो फाइव इंटू वन क्या हो गया, अगेन फाइव हो गया। क्लियर? तो इसलिए हम फाइव को भी किस फॉर्म में लिख सकते हैं, हम फाइव को भी वेरिएबल की फॉर्म में, पॉलिनोमियल की फॉर्म में लिख सकते हैं इस तरीके से, फाइव एक्स की power zero is equal to five. तो अब आपको समझ आ गया होगा कि पॉलिनोमियल्स होते क्या हैं और डिग्री क्या होती है और कांस्टेंट क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है, ठीक है। अब हम पढ़ने वाले हैं पॉलिनोमियल के टाइप्स, पॉलिनोमियल के टाइप्स हम पढ़ेंगे, types of polynomial, types of polynomials, ठीक है। देखिए सबसे पहले हमारे पास आता है पॉलिनोमियल Polynomial in one variable, polynomial in one variable. ऐसे वेरी ऐसे पॉलिनोमियल जिसमें सिर्फ एक ही वेरिएबल हो, ठीक है। जैसे मैंने ये लिखा था, ये देखिए थ्री एक्स स्क्वायर, जैसे मैंने, जैसे मैंने ये लिखा थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या हो गया, देखिए यहाँ पे कितने वेरिएबल हैं, एक ही वेरिएबल है एक्स, दूसरा है कोई वाई जेड कुछ है नहीं है, तो इसलिए ये क्या हो गया, पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल हो गया, ठीक है। आपको समझ आ रही है क्या, मतलब वेरिएबल जिसमें एक हो उसको हम क्या बोलते हैं, पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल, ठीक है। उसके बाद देखिए जिसमें डिग्री टू होती है, यहाँ पे पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल, ठीक है। अगर, अगर सपोज कर लो ये तो एक टर्म है, अगर मैं ऐसे लिख देता हूँ five x square plus three x plus two, क्या ये पॉलिनोमियल वन वेरिएबल है? बिल्कुल है। देखिए वेरिएबल टर्म्स जितनी मर्जी हो, इसमें एक टर्म थी लेकिन इसमें थ्री टर्म्स आ रही हैं, एक टर्म, टू टर्म्स है, third term, first term, second term and third term. तो टर्म्स तो, टर्म्स तो बहुत ज़्यादा हैं लेकिन वेरिएबल तो एक ही है ना, एक्स यहाँ भी है, एक्स यहाँ भी है, एक ही वेरिएबल है ना, एक्स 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 वाई तो नहीं है ना, तो इसलिए ये भी पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल है, ठीक है। तो आपको समझ आएगी पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल क्या होता है। अब हम, अब हम पढ़ते हैं सेकंड के बारे में, लीनियर पॉलिनोमियल क्या होता है। लीनियर पॉलिनोमियल, लीनियर पॉलिनोमियल, ठीक है। लीनियर पॉलिनोमियल क्या होता है, ऐसे पॉलिनोमियल जिनकी डिग्री क्या हो, वन हो, ठीक है। क्या होता है, ऐसे पॉलिनोमियल जिनकी डिग्री वन हो उसको क्या बोलते हैं हम, एक मिनट, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं हम, लीनियर पॉलिनोमियल। जैसे डिग्री वन वाले, जिसकी डिग्री वन हो, जैसे देखिए यहाँ पे आप बोलेंगे सर डिग्री वन वाली एग्जांपल अगर मैं लूँ, यहाँ पे टू, मैंने एक फर्स्ट टर्म ले लिए, एक ही टर्म वाला पॉलिनोमियल लिया, two y, two y plus three ऐसे लेता हूँ मैं, टू वाई प्लस थ्री। देखिए यहाँ पे डिग्री हमेशा वेरिएबल की दी जाती है ना, वेरिएबल के ऊपर डिग्री होती है, तो यहाँ पे वाई के ऊपर कितनी डिग्री है, कुछ नहीं है, वन तो है ना, तो इसलिए ये क्या हो गया, लीनियर पॉलिनोमियल की एग्जाम्पल हो गई। ये क्या हो गया, लीनियर पॉलिनोमियल हो गया। मतलब ऐसे पॉलिनोमियल जिनकी डिग्री वन हो, मैं कुछ भी, वो कुछ भी हो सकता है, वो सिंपल टर्म भी हो सकती है, टू एक्स भी हो सकता है, थ्री जेड भी हो सकता है, उसके उसके अलावा थ्री एक्स प्लस फाइव कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो मतलब डिग्री क्या होनी चाहिए, वन, तो वो होता है लीनियर पॉलिनोमियल, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है third type quadratic polynomial. Quadratic polynomial, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल देखिए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में क्या होता है, ऐसे पॉलिनोमियल जिनकी डिग्री क्या हो, टू हो, जिनकी डिग्री क्या हो, टू हो, वो क्या होता है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स माने जाते हैं। जैसे मैं लिखता हूँ five x square plus three x plus six. देखिए यहाँ पे, यहाँ पे इस पॉलिनोमियल की मैं बात करूँ तो यहाँ पे डिग्री हाईएस्ट कितनी है, डिग्री हमेशा हाईएस्ट लेनी है। ये देखिए यहाँ पे वन है और यहाँ पे टू है, हमेशा डिग्री हाईएस्ट वाली ली जाती है। तो यहाँ पे डिग्री हाईएस्ट कितनी है, टू, तो इसलिए ये क्या हो गया, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ठीक है, तो ऐसे पॉलिनोमियल जिनकी डिग्री क्या हो, टू हो, उन पॉलिनोमियल्स को बोला जाता है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स। आगे देखिए, आगे है cubic polynomials. Cubic polynomial, cubic polynomial की मैं बात करूं तो ऐसे पॉलिनोमियल जिनकी डिग्री क्या हो, नाम से मिल रहा है थ्री हो, है ना, क्यूबिक मीन्स थ्री, तो उनको क्या बोला जाता है, क्यूबिक पॉलिनोमियल। जैसे six x cube plus two x square plus five x plus one. तो देखिए यहाँ पे हाईएस्ट डिग्री कितनी है वेरिएबल की, थ्री, तो ये क्या हो गया, क्यूबिक पॉलिनोमियल। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि लीनियर पॉलिनोमियल क्या होता है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या होता है, क्यूबिक पॉलिनोमियल क्या होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कुछ चीजें और आपको समझ नहीं है। मोनोमियल क्या होता है, मोनोमियल, ठीक है, मोनोमियल क्या होता है ये भी आपको समझना होगा। देखिए mono means, mono means one, mono का मतलब क्या होता है, वन, मोनो मीन्स वन मतलब जिसमें सिर्फ एक ही टर्म हो, जिसमें सिर्फ एक ही टर्म हो वो क्या होता है, मोनोमियल। जैसे टू एक्स लिखता हूं मैं, टू लिख देता हूं मैं, फाइव एक्स क्यूब लिख देता हूं, माइनस का भी लगा सकते हैं, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर लिख देता हूं। तो देखिए टर्म्स कितनी है, एक टर्म, एक टर्म, एक टर्म, एक टर्म, कोई अलावा उसके अलावा दूसरे टर्म तो नहीं ना इसके साथ, एक टर्म है ना, वो चाहे माइनस में है चाहे कांस्टेंट है। ठीक है, तो ऐसी टर्म्स जिसमें ऐसे, अ, पॉलिनोमियल जिसमें टर्म वन हो, एक ही टर्म हो, वो क्या होती है, मोनोमियल। उसके बाद, उसके बाद एक दूसरी चीज आपको समझनी है, बाइनोमियल क्या होता है। बाइनोमियल्स जिसमें क्या हो, टू टर्म्स हो, है ना। देखिए जिसमें क्या हो, टू टर्म्स हो, वो क्या होता है, binomials. Bi means two, bi means two. जैसे अगर मैं बात करूं बाइनोमियल्स की, एग्जांपल आप कुछ भी ले सकते हो टू टर्म्स वाली, x plus one, x square minus x, ठीक है। उसके बाद कुछ भी ले सकते हो, y cube minus फाइव, ठीक है। टर्म्स कितनी है यहाँ पे, टू टर्म्स है ना, देखो one two one two one two, two terms हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, बाइनोमियल्स हो गए, ठीक है। तो आपने ये भी समझ लिया कि बाइनोमियल्स क्या होते हैं, मोनोमियल क्या होते हैं, लीनियर पॉलिनोमियल्स क्या होते हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स क्या होते हैं, क्यूबिक पॉलिनोमियल्स क्या होते हैं, ठीक है। ये बेसिक चीजें आपको पता होगी तभी जाके आप जो है वो एक्सरसाइज कर पाओगे, ठीक है। डिग्री ऑफ ए पॉलिनोमियल भी आपने समझ लिया, डिग्री क्या होती है, ठीक है, डिग्री भी समझ लिया आपने। तो उसके बाद एक चीज आपको और समझनी है, जैसे, जैसे एक होता है constant polynomial, constant polynomial, constant polynomial जैसे मैंने आपको बोला था कि जैसे मैंने आपको ये बताया था पीछे, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने आपको बताया था ये फाइव है, फाइव भी एक पॉलिनोमियल है, बट ये कैसा पॉलिनोमियल है, कांस्टेंट। ये कैसा पॉलिनोमियल है, कांस्टेंट पॉलिनोमियल है। क्यों? क्योंकि इसके साथ कोई वेरिएबल लगा है, कोई एक्स वाई जेड कुछ लगा, वेरिएबल कुछ नहीं लगा, इसका मतलब ये कांस्टेंट वैल्यू है। तो ये क्या हो गया, कांस्टेंट पॉलिनोमियल्स। मतलब कुछ भी नंबर हो सकता है, वो माइनस फाइव हो सकता है, वन हो सकता है, ठीक है, टू हो सकता है। तो कांस्टेंट है ना ये, कांस्टेंट मीन्स इस, ये इसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, जो है वही रहेगा। तो जिसके साथ वेरिएबल नहीं लगा हो वो क्या होता है, कांस्टेंट पॉलिनोमियल होता है। तो कांस्टेंट पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल भी आपने समझ लिया, ठीक है। अब आप एक चीज और समझना, क्या जीरो एक पॉलिनोमियल है? इज जीरो ए पॉलिनोमियल? मैं ये क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे, कमेंट में बताना, वीडियो को पॉज करके खुद बताना, मैं इसका आंसर बता देता हूँ। क्या जीरो ये पॉलिनोमियल है? तो मैं बोलता हूँ यस, जीरो भी एक पॉलिनोमियल है। जीरो भी क्या है, एक पॉलिनोमियल है। और इस, इस पॉलिनोमियल को क्या बोलते हैं, जीरो को क्या बोलते हैं हम, जीरो पॉलिनोमियल, जीरो पॉलिनोमियल। क्योंकि जीरो को भी हम कैसे ले सकते हैं, जीरो को हम कैसे ले सकते हैं, जीरो इंटू एक्स की पावर वन टू थ्री कुछ भी, एक्स एक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं। जीरो इंटू एक्स का स्क्वायर क्या होता है, जीरो ही तो होता है, ठीक है। तो मतलब पॉलिनोमियल की फॉर्म में तो लिख सकते हैं ना, कांस्टेंट, ये पॉलिनोमियल, ये वेरिएबल, ये कांस्टेंट। तो पॉलिनोमियल क्या होता है पता है आपको, जिसमें एक वेरिएबल एक कांस्टेंट हो। देखो यहाँ पे वेरिएबल भी है, ये नंबर भी है कोई, तो जीरो इज आल्सो पॉलिनोमियल और उसको बोलता है जीरो पॉलिनोमियल, ठीक है। उसके बाद अब आपको समझना होगा कि कौन से पॉलिनोमियल्स होते हैं, कौन से अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस पॉलिनोमियल्स होती हैं, ठीक है। अगर मैं देखो सपोज कर लो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखिए मैंने यहाँ पे लिखा x plus one upon x। मैं आपसे पूछता हूँ क्या ये पॉलिनोमियल है, क्या ये पॉलिनोमियल है?
मैं अब आप वीडियो को पॉज करके इसका आंसर देना, मैं बता देता हूँ। देखिए ये पॉलिनॉमियल नहीं है, this is not a polynomial. आप बोलोगे सर क्यों? देखिए इसको हम कैसे लिख सकते हैं, x plus one upon x को हम ऐसे लिख सकते हैं ना, x की पावर माइनस वन रेसिप्रोकल करके, रेसिप्रोकल करके। तो देखिए यहाँ पे x की पावर कितनी आ रही है, आपको एक बात याद रखना कि x की पावर वेरिएबल के ऊपर कभी भी नेगेटिव पावर नहीं होनी चाहिए, वेरिएबल के ऊपर कभी भी नेगेटिव पावर नहीं होनी चाहिए। अगर नेगेटिव पावर हुई तो वो क्या हो गया, पॉलिनॉमियल नहीं होगा। इसलिए this is not a polynomial, this is not a polynomial, ये एक पॉलिनॉमियल नहीं है, ठीक है, ये पॉलिनॉमियल नहीं है क्योंकि वेरिएबल के ऊपर हमेशा होल नंबर होना चाहिए। क्या होना चाहिए, होल नंबर। अगर होल नंबर होगा तो ही वो वेरिएबल माना जाएगा, अदरवाइज वो वेरिएबल नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं ऐसे लिखता हूँ under root x plus three, क्या ये वेरिएबल, क्या ये पॉलिनॉमियल है? देखिए अंडर रूट को अगर मैं खोलूँ तो इसको अंडर रूट को मैं कैसे लिख सकता हूँ, अंडर रूट की power one by two, x की power one by two plus three. तो यहाँ पे क्या है, अगर हम वन को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, तो क्या होगा, क्या हमको होल नंबर मिलेगा? नहीं, हमको होल नंबर नहीं मिलेगा। तो ये भी क्या होगा, वन, ये भी एक पॉलिनॉमियल नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ बातें आपको याद रखनी है, इसी पे बेस्ड है हमारी एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 2.1 का फर्स्ट क्वेश्चन। तो वो हम करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तो जितनी भी बातें मैंने आपको समझाई हैं उनको ध्यान में रखो, उनको पढ़ो, रिवाइज करो। उसके बाद हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में लेके आएँगे एक्सरसाइज 2.1, ठीक है। तो फ्रेंड्स, बच्चों, आपको क्या करना है कि ये चैनल को सब्सक्राइब तो खुद करना ही है और अपने फ्रेंड्स के साथ भी प्लीज़ इस चैनल को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। जितने आपके फ्रेंड्स हैं, जितने ग्रुप्स बने हैं, प्लीज़ आप इस चैनल को शेयर कीजिए ताकि मुझे भी थोड़ी मोटिवेशन मिले और मैं भी रोज़ कोई ना कोई आपके लिए, वैसे तो मैं सब नाइन्थ का मैथ्स करवाऊंगा आपको, लेकिन क्या होता है कि जब बच्चे हमारी वीडियो को देखते हैं तो उससे हमें क्या होता है कि एक मोटिवेशन मिलती है कि नहीं, बच्चों से एक अलग ही पावर मिलती है, ठीक है। तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो, फ्रेंड के साथ शेयर करो और मिलते हैं अपनी मैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।